नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सही जानकारी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज का ये वीडियो मैं लेकर के आया हूं उन सभी भूतपूर्व सैनिकों के लिए जिनको मेडिसिन नहीं मिलती है पॉलीक्लिनिक से, और इसके पीछे के क्या कारण है वो मैं बताऊंगा। तो वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और इसी तरह की जानकारी एवं वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को जरूर दबाएं। तो शुरू करता हूं इस वीडियो को। दोस्तों मेरे द्वारा जो E C H S की सेवाओं से संबंधित वीडियो बनाए गए हैं जिसमें ग्रीवेंस हो या प्रॉब्लम सॉल्व के हों, तो दोस्तों उनके अंदर बहुत सारे कमेंट्स आए हुए हैं भूतपूर्व सैनिकों की ओर से कि उन्हें पॉलीक्लिनिक में जो भी ज़रूरत वाली दवाइयाँ हैं वो नहीं मिल पाती हैं और बार बार चक्कर लगाने पड़ते हैं। जब भूतपूर्व सैनिकों के द्वारा अपनी पॉलीक्लिनिक में इस बारे में कंप्लेन की जाती है कि पॉलीक्लिनिक से दवाइयाँ क्यों नहीं मिल पा रही हैं, तो स्टाफ का ये उत्तर होता है कि इसकी डिमांड दी गई परंतु अभी तक प्राप्त नहीं हुई है, जिसके पीछे फंड का कारण बताया जाता है। तो दोस्तों अब फंड कम कैसे हो जाता है? क्या सरकार अलॉटमेंट नहीं करती? सरकार स्वयं ही लोकसभा में इस बारे में बयान देती है कि वह बिल्कुल सफिशिएंट फंड को अलॉटमेंट कर रखा है। तो दोस्तों आखिर वो फंड जाता कहाँ है? तो एक बहुत ही गंभीर मामला और बहुत ही ज़रूरी चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि दोस्तों जो भी भूतपूर्व सैनिक जैसे ही पॉलीक्लिनिक से रेफ़र कर दिए जाते हैं वो चले जाते हैं सिविल हॉस्पिटल में, जो कि E C H S के इम्पैनल में शामिल होते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर एक खेल बहुत बड़ा होता है। हालांकि हर एक हॉस्पिटल इस प्रकार से नहीं करता है, परंतु कई मामलों में इस प्रकार से देखा गया है कि जैसे ही भूतपूर्व सैनिक उस हॉस्पिटल में जाता है वहाँ पर सैनिक को भले ही उस चीज़ की ज़रूरत ना हो, फिर भी उसका ऑपरेशन के लिए ये चीज़ बता दी जाती है कि आपका इस बारे में ऑपरेशन किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों उस पर्टिकुलर जो भी बंदा वहाँ पर जा कर के दिखा रहा है उसका फर्जी या तो ऑपरेशन कर दिया जाता है या फिर बिना किसी वजह के, बिना किसी कारण के उसको वहाँ पर उसके डॉक्यूमेंट जमा करके उसको भर्ती दिखा दिया जाता है और सरकार के पास बहुत बड़े बड़े फर्जी बिल बना करके उसको क्लेम कर लिया जाता है, जिससे जो कि यह जैसा कि नाम से ही जानते हैं कि दोस्तों जो ex serviceman contributory health scheme है यानी कि E C H S, इसमें जो कंट्रीब्यूशन का अमाउंट होता है वह दोस्तों कम होता चला जाता है और सरकार द्वारा जो भी बजट अलॉट किया जाता है वह कम होने लगता है, जिसकी वजह से जो ये समस्या आती है ये बहुत ही गंभीर मामला बनता जाता है। तो दोस्तों इसकी वजह से बहुत सारे हमारे भूतपूर्व सैनिकों को दवाई ना मिलने का समस्या उत्पन्न हो जाता है। अब कई लोगों का यह सवाल होगा कि आखिर इससे बचा कैसा जाए। तो दोस्तों, इसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो भी लोग अपना रेफ़र करवा रहे हैं वह अपनी सूझबूझ के अनुसार पहले अपने दोस्तों से सलाह ले लें और इस बारे में रिसर्च कर लें कि कौन सा हॉस्पिटल सही है और उचित रूप से इलाज करता है, और वो यदि चाहें तो सेकंड ओपिनियन ज़रूर ले लें, यानी कि किसी दूसरे डॉक्टर को जाकर एक बार ज़रूर चेकअप करवा लें। आपको डॉक्टर के द्वारा जो भी ट्रीटमेंट दिया जा रहा है उसका प्रॉपर रिकॉर्ड करवाना चाहिए। साथ ही आपको जो भी रिपोर्ट्स आती हैं या जो भी टेस्ट कराए जाते हैं उनका भी रिकॉर्ड रखना चाहिए, ये उस डॉक्टर की जिम्मेदारी है। साथ ही दोस्तों, जो भी आपका जांच हो रहा है उसकी सभी प्रकार की रिपोर्ट्स आप अपने पास अवश्य उसकी एक कॉपी रखें। और आपको किसी भी प्रकार का इस प्रकार का समस्या आता है या आपके साथ इस प्रकार से कोई भी व्यवहार किया जाता है जिसके जरिए सरकार को चूना लगाया जाता है और आपके भूतपूर्व सैनिकों को इस तरह की परेशानी हो, ऐसी समस्या उत्पन्न करने की कोशिश की जाती है, तो आप लोगों का फर्ज बनता है कि आपको अपने E C H S polyclinic को लिखित में शिकायत करनी चाहिए और साथ ही आपको online E C H S की वेबसाइट पर जाकर के कंप्लेंट दर्ज करना चाहिए, ताकि किसी भी प्रकार से किसी भी भूतपूर्व सैनिक के साथ इस प्रकार की कोई भी पुनरावृत्ति ना हो। साथ ही दोस्तों, आपको अवेयर करना चाहूँगा कि यदि कोई भी डॉक्टर आपको सिर्फ ऐसे ही हाथ से लिख करके, मेरा कहने का मतलब कोई कच्ची ऐसे स्लिप बना करके आपको दवाइयाँ का नाम लिख करके दे दे और कह दे कि आप ये वाली दवाइयाँ खरीद लो, तो आप लोग इस तरह का काम कदापि ना करें। आपको जो भी ट्रीटमेंट दिया जा रहा है, जिस प्रकार से आपका कोई भी इलाज किया जा रहा है, उस चीज़ की जानकारी आपको होना बहुत ही आवश्यक है। इसके लिए आप उस डॉक्टर पर दबाव बना सकते हैं, ये आपका अधिकार है। आपको उसके लेटर हेड पर हर चीज़ की लिखित जानकारी ज़रूर लेनी चाहिए। इससे सही रूप में आपका इलाज भी होगा, साथ ही सरकार का जो फंड है वो भी बचेगा, जिससे आपके सभी भाइयों का इलाज आसानी के साथ हो जाएगा। आशा करता हूं दोस्तों आप लोग इस बात से ज़रूर सहमत होंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और इसी तरह की आने वाली जानकारी एवं वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ज़रूर दबा लें। मिलूंगा एक नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।